एक दो तीन चार हैं मिर्यों दो मुर्गिया कहां गई तू जा अब एक ब्लैक स्प्रे ले किया हां उस्ताद ब्लैक स्प्रे का क्या करोगे देखना ये मुर्गी उसी मुर्गी वाले को बेचूंगा तू जा तू मरवाएगा तुझे मैंने जितना बोला वो कर बाकी मुझे पर छोड़ दे जा अब देखना तू मेरा कमाल वाव वाव उस्ताद समझ गया ये दूसरी को भी करो हां वाव उस्ताद ये तो देखनी मुर्गी बन गया है हाँ चल अब जाके उस मुर्गी वाले को चूना लगाते हैं मोटू भाई ये देखनी मुर्गी चैक करो ये मुर्गियां तो मुझे खाते पीते घर की लग रही हैं मोटू भाई हमने इनको बड़े नाजोंआव से पाला है अच्छा मेरी भी कोई कमीना हरामी दो मुर्गियां चोरी करके ले गया है मोटू भाई ये भी तो हो सकता है कोई बिल्ली या कुटा ले गया हो नए नए कोई बिल्ली या कुटा लेके जाता तो मुर्गियों की warten ये खिसी हरामी एंसान कही काम है मोटू भाई इनको छोड़ो अब ये बताओ कि ये मुर्गी कितने में रखोगे इन मुर्गियों के मैं आपको दो हजार दे दूँगा वा मोटू भाई अपनी फार्मी मुर्गी बनी बनाई का रेट साथ सो रुपे किलो और हमारी देसी मुर्गी का हजार रुपे ये तो ना जायज है उस्ताद यो मिल रहे हैं ले लो ना चुप कर गे अरे पागल सप्रे के पैसे भी तो निकालने है ओ भाई ये मुर्गियां देनी भी है कर नहीं मोटू भाई ये देसी मुर्गियां अमीर लोग बड़े शोक से खाते हैं दोनू के तीन हजार पे दे दो अच्छा चलो छोडो ना मेरा दो हजार ना आपका तीन हजार पच्ची सो में दे दो ये लो मोटू भाई बिसमिल्ला करो ठीक है इदर रख दो ये लो आजो आजो देसी मुर्गियों के शकीन आजो हटी कटी देसी मुर्गियां आजो आजो हाँ भाई देसी मुर्गियों कितने में दे रहे हो ये तुमने लेनी है नहीं नहीं भाई चोदरी साब के लिए लेना है चोदरी साब के लिए लेनी है ये दोनों मुर्गियां पांच हजार में दे दूँगा ये लो पांच हजार और दे दो और ऐसी मोटी मोटी मुर्गियां रखी गरो रुको भाई ये मुर्गियां मत लेना क्यों ये मुर्गियां बेमार हैं क्या ओ भाई खैर तो है क्यों मेरे कस्टमर करो करें मुर्गियां लेने से मोटू भाई ये वो ही दो मुर्गियां जो तुम्हारी दुकान से चोरी हुई थी हैं तुम्हें कैसे बता मोटू भाई मैंने खुद देख्या दो बंदे आपकी मुर्गियों के सप्रे कर रहे थे ठाक इंसान पांच हजार वापस कर मेरा अच्छा ने किया उन दोनों कमीनों ने मेरे साथ भाई साथ ये देसी मुर्गी बेचनी है देसी मुर्गी? मुर्गी को कलर करके मुझे बेचने आ गया है अब मुझे कोई बेवाकूफ नी मना सकता